Hello friends, welcome to my channel My Unique Academy. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Far From The Madding Crowd के कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। ओके, कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ पढ़ेंगे। महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ जैसे, जैसे इसमें आता है भाई बैलिफ क्या है। ओके, बहुत सारी ऐसी चीज़ें बैलिफ, या फिर अगर हम बात करें माल्ट हाउस क्या है, यूनियन हाउस क्या है। ओके, ये सारे वर्ड जो कि इसमें आते हैं उन सारे वर्ड को हम लोग समझेंगे। साइडर क्या है, माल्ट क्या है, हाइविंग द बीज क्या है। ओके, ये बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं जो हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि हम लोग को डिटेल स्टडी करनी है। तो ये लास्ट इंट्रोडक्शन है, मतलब इंट्रोडक्शन का लास्ट पार्ट है। चार पार्ट आए हैं इंट्रोडक्शन में, चार वीडियो टोटल इंट्रोडक्शन की हैं। ओके, इसमें मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन बताया है। अब जो अगला वीडियो आएगा वो हम चैप्टर वन से शुरुआत करेंगे। Okay, Far From The Madding Crowd का लाइन बाय लाइन चैप्टर वन से शुरुआत करेंगे। लेकिन मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ये जो पूरी सीरीज है, डिटेल स्टडी है, ये इस चैनल पर नहीं चलेगी। ऑनलाइन स्टडी बाय विशंभर एक चैनल है, वहाँ पर ये सारी क्लासेस चलेंगी। मैं यहाँ कुछ क्लासेस आपको इंट्रोडक्शन की दे रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि क्लासेस कहाँ चल रही हैं। बाकी आप हमारे उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पर आपको मिलेंगी। ओके, तो चलिए हम लोग इंट्रोडक्शन का ये लास्ट पार्ट आज पढ़ लेते हैं, इंपॉर्टेंट टर्म्स। देखिए टर्म्स, टर्म्स या फिर इसको एक्सप्रेशंस बोल सकते हैं, वर्ड्स बोल सकते हैं। ओके, जैसे हर एक क्षेत्र का, हर एक देश का, हर एक गांव का अपना अलग-अलग भाषा होता है चीज़ों को कहने का। ओके, जैसे हम, हम लोग यहाँ पर मधुशाला कहते हैं, जहाँ लोग शराब पीने जाते हैं। अलग क्षेत्र, अलग देश में, अलग भाषा में इसको कुछ और कहा जाता होगा। ओके, तो कुछ ऐसे टर्म्स हैं जो इस नॉवेल में यूज़ किए जाएंगे बीच-बीच में, तो उसको मैं पहले समझा देता हूँ। ये देखिए फार्मर, बैलिफ, ये अभी मैं आपको समझा रहा हूँ। पहले थोड़ा सा यहाँ पर कुछ बताया गया है। There are so many expressions, terms in the novel connected with the country's life of Wessex region which need explanation and introduction because they represent life and activities comprising, comprising of agricultural and sheep farming mostly. तो ये बता रहा है यहाँ पर। देखिए अब इसको लाइन बाय लाइन समझाने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, बस समझना है आपको। यहाँ पर कह रहा है there are so many expressions terms in the novel, यानी इस नॉवेल में बहुत सारे ऐसे टर्म्स हैं, वर्ड हैं, Connected with the country life of Wessex region, जो कि वेसेक्स, वेसेक्स का मतलब क्या मैंने आपको बताया था पिछले वाले वीडियो में, ओके, उसको भी पढ़ लीजिए। जब मैंने आपको पूरा क्षेत्र बताया था, प्लेस बताया था, उसमें आपको बताया था वेसेक्स क्या है। तो सीक्वेंस से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वेसेक्स एक गांव का नाम है। तो उस गांव के लाइफ से संबंधित, ये देखिए लाइफ ऑफ वेसेक्स, यानी वेसेक्स नामक जो क्षेत्र है, जो गांव है, उस गांव से संबंधित, कंट्री माने गांव, उस गांव से संबंधित यानी उससे कनेक्टेड कुछ टर्म्स इस नॉवेल में यूज़ किए गए हैं, विच नीड एक्सप्लेनेशन, जिनको एक्सप्लेने, एक्सप्लेनेशन करने की ज़रूरत है, मतलब एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, आपको समझाने की ज़रूरत है, ताकि आप उन वर्ड के बारे में, उन टर्म्स के बारे में पहले जान जाइए। एंड इंट्रोडक्शन, और उनका परिचय आपको देने की ज़रूरत है। ओके, कहने का मतलब यहाँ पर यह बताया जा रहा है कि कुछ टर्म्स यूज़ किए गए हैं तो ज़रूरत है कि आप पहले उनको एक्सप्लेन कर लीजिए, उनका इंट्रोडक्शन कर लीजिए, उनको जान लीजिए, ओके, उन वर्ड को, तब आप नॉवेल पढ़िए। नहीं तो आपको बीच में कोई वर्ड आ जाएगा कि बैलिफ, अब बैलिफ आप जानते ही नहीं हैं कि ये क्या होता है। ओके, तो पहले से आपको बता रहा है कि आप उन वर्ड को एक्सप्लेनेशन के माध्यम से समझ लीजिए, इंट्रोडक्शन के माध्यम से समझ लीजिए। Because they because they represent life and activities, क्योंकि वो वहाँ के जीवन को रिप्रेजेंट करते हैं और वहाँ के क्रियाओं को, वहाँ लोग क्या करते हैं। जैसे बैलिफ क्या है, एक पद है, तो वहाँ जो लोग करते हैं उन सारी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। Comprising of the agricultural and sheep farming mostly, खास करके एग्रीकल्चर मतलब कृषि एंड शीप फार्मिंग का मतलब, अ, भेड़ पालन के संबंध में कुछ वर्ड आए हैं, उनको आप एक्सप्लेन के माध्यम से, इंट्रोडक्शन के माध्यम से समझ लीजिए। ओके, तो कृषि और ज़्यादातर आपको भेड़ पालन से ही वर्ड मिलेंगे। जैसे पहला वर्ड यहाँ पर आपको मिल गया, ये देखिए फार्मर। तो फार्मर सभी लोग जानते हैं, जो खेतों में काम करता है, वही चीज़ यहाँ पर भी वही मतलब है। A person who has agricultural land usually maintain with the help of workman. एक ऐसा व्यक्ति फार्मर होता है जिसके पास कुछ अपना खेत होता है और उसके पास कुछ काम करने वाले नौकर होते हैं जो उसके खेतों में काम करते हैं, तो उस व्यक्ति को फार्मर बोला जाता है। मान लीजिए आप फार्मर हैं तो आपके पास कुछ खेत होगा, आपके पास कुछ नौकर होंगे, ओके, तो उसको क्या बोलते हैं, फार्मर। ही जनरली रियर्स, वो सामान्यतः रियर्स मतलब पालन पोषण करता है सीप। फार्मर क्या करता है, या तो किसानी करेगा या तो भेड़ों का पालन पोषण करेगा। रियर्स का मतलब यहाँ पर है पालन पोषण करना। देखिए ही वह जनरली मतलब समानता, रियर्स मतलब पालन पोषण करता है, सीप का मतलब भेड़ों का। Also with the help of shepherd, shepherd इसकी मदद के, शेफर्ड मतलब कुछ नौकर, ओके। जैसे मान लीजिए आप किसान हैं तो अपने भेड़ों को पालने के लिए, पालन पोषण के लिए, रखवाली के लिए कुछ आपने कुछ व्यक्तियों को नियुक्त कर दिया, तो वो व्यक्ति आपके शेफर्ड हो गए। मतलब शेफर्ड का मतलब वैसे होता है हमारे यहाँ गड़रिया इसको कहा जाता है, ओके। बहुत सारे वर्ड हैं जो भेड़ वगैरह की देख देख रेख करता है उसी को शेफर्ड यहाँ पर बोला गया है। अभी आगे मैं आपको शेफर्ड भी बताऊंगा क्योंकि शेफर्ड भी एक टर्म्स है, ओके।
तो जनरली सीप की देखभाल करता है फार्मर अपने। A farmer is affluent because beside and sheep he has horses, उसके पास घोड़े, कैटल, जानवर, wagons and engage in corn sheep trade also. मतलब कहने का मतलब उसके पास घोड़े होते हैं और जानवर होते हैं, उसके पास एक वैगन होता मतलब तांगा होता है, घोड़ा गाड़ी आप जिसे कहते हैं वो होता है, ताकि अपना जो फसल उगाए उसको बाज़ार में ले जा कर के बेचे, ट्रेड करता है, मतलब सीपों का ट्रेड करता है, यानी कि भेड़ों का व्यापार करता है। Okay, both Bathsheba and Boldwood were farmer. अब ये जो नॉवेल है इसमें फार्मर कौन कौन है? बोल्डवुड फार्मर है और बादशाह फार्मर है। ओके, हालांकि ओक भी शुरुआत में फार्मर था, उसके पास सीप थी, बहुत सारी भेड़ें थी, लेकिन उसकी भेड़ें मैं आपको पढ़ाऊँगा कि एक बार में खाई में सारी भेड़ें गिर जाती हैं। ओके, तो बोल्डवुड और बादशाह दो फार्मर मेन थे उसमें, इस नॉवेल में मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो बादशाह और बोल्डवुड आप याद रखिए। अब एक वर्ड और आता है बैलिफ। आप जब डिटेल में पढ़ेंगे तो वहाँ पर एक शब्द आएगा बैलिफ। तो बैलिफ एक पद होता है। ओके, ये भी जैसे बादशाह ने अपने फार्म की रखवाली के लिए, अपने अनाजों की रखवाली के लिए एक बैलिफ नाम का पद बनाया था, उस पद पर नियुक्ति की जाती थी। A person who is appointed, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी नियुक्ति की जाती थी ऑन वेक्स, वेक्स का मतलब मजदूरी पर, यानी उसको वेतन दिया जाता था, मजदूरी दी जाती थी और नियुक्ति की जाती थी। On share in the profits to look after management of land, यानी कि जो खेत है, क्षेत्र है, लैंड का मतलब खेत, ओके, खेतों की देखरानी, आ, आ, क्या कहते हैं, निगरानी करने के लिए या देखने के लिए, देखभाल करने के लिए नियुक्त किया जाता था। एंड सीप एंड बिजनेस, और जो व्यापार, सीप यानी भेड़, इन सब की निगरानी करने के लिए बैलिफ का नियुक्ति की जाती थी। ओके, बैलिफ की नियुक्ति की जाती थी। तो बादशाह ने अपने फार्म की देखभाल करने के लिए, या हम कहें कि आ, अपने भेड़ों की देखभाल करने के लिए एक बैलिफ नामक पद बनाया था और उस पद पर व्यक्तियों को नियुक्त किया जाता था। ओके, तो उसी उसी को बैलिफ बोला गया। बैलिफ का मतलब मैनेजमेंट देखने वाला। हमारे पास मान लीजिए फार्म है, अनाज रखा है फार्म में, फार्म का मतलब गोदाम, ओके, गोदाम में अनाज रखा है और हमारे फार्म में कुछ मान लीजिए सीप, भेड़ वगैरह, तो हम उसको देखभाल करने के लिए एक व्यक्ति की नियुक्ति करेंगे, तो जिस व्यक्ति को हम अपॉइंट करेंगे, नियुक्ति करेंगे, वो बैलिफ कहलाएगा। ओके, तो बैलिफ यही था। फिर यहाँ he just like the manager of commercial concern. मान लीजिए एक मैनेजर होता है ना, जैसे आपने कोई फैक्ट्री खोली, कोई गोदाम खोला, तो उसका आपने एक मैनेजर नियुक्त कर दिया, तो बैलिफ भी एक मैनेजर की तरह ही था। ओके, फिर यहाँ पर है सेफर्ड क्या है, बार बार मैं नाम ले रहा था, तो देखिए ए पर्सन इंगेज्ड, एक पर्सन जिसकी नियुक्ति की जाती है ऑन वेक्स, मजदूरी पर, to look after the sheep, to look after का मतलब देखभाल करने के लिए, द सीप मतलब भेड़ों की, भेड़ों की देखभाल करने के लिए एक व्यक्ति की नियुक्ति की जाती थी जिसको सेफर्ड बोला जाता है, जैसे अपने यहाँ गडरिया बोला जाता है। Okay, in big establishment he is generally assisted by under shepherd, usually a young boy. अगर मान लीजिए कामकाज ज़्यादा है तो इस सेफर्ड के अंडर में एक अंडर सेफर्ड की नियुक्ति की जाती थी, एक छोटा सेफर्ड होता था मतलब इसकी सहायता करने के लिए, और वो छोटा सा बॉय हो सकता था, लड़का हो सकता था, दस बारह तेरह साल का लड़का होता था। ओके, मतलब इस सेफर्ड की सहायता के लिए कभी-कभी क्या होता था, एक अंडर सेफर्ड की नियुक्ति कर दी जाती थी ताकि ये इनकी सहायता कर सके। ओके, जब कामकाज ज़्यादा होता तब, अगर छोटा फॉर्म है, भेड़ें कम हैं तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती थी। फिर यहाँ एक वर्ड आया हायरिंग फेयर। हायरिंग का मतलब होता है खरीदना या फिर बेचना। वन मिनट, हायरिंग का मतलब होता है भर्ती करना। ओके, हायरिंग फेयर का मतलब भर्ती करने वाला मेला। मान लीजिए आपके पास एक फॉर्म है और आपके फॉर्म में कोई काम करने वाला नहीं है, तो एक मेला लगता था, वहाँ से आप जाइए, भर्ती निकालिए अपने फॉर्म की कि हमारे फॉर्म में जगह खाली है, कोई अगर सेफर्ड के पद पर आना चाहता है तो चले हमारे फॉर्म में काम करे। ओके, तो मेला लगता था खरीदने का कि भाई नौकरों को खरीदने का एक मेला होता था, तो वहाँ पर लोग जाते थे, जो बड़े-बड़े फॉर्म वाले होते थे, जिनके पास बड़ा फॉर्म होता था, खूब ज़्यादा भेड़ें होती थी, वे अपने लिए अपने लिए नौकर ढूँढने उस मेले में जाते थे। तो हायरिंग फेयर का मतलब भर्ती वाला मेला। ओके, समझ गए होंगे कि जहाँ पर आप नौकरों को खरीदने के लिए जाते हैं। ए फेयर एक प्रकार का मेला, वेयर जहाँ पर फार्मर्स कुड गेट सेफर्ड्स, जहाँ पर फार्मर को क्या मिलते थे, सेफर्ड मिल जाते थे, किराए पर या मजदूरी पर उनको मजदूर मिल जाते थे, काम करने वाले कामगार मिल जाते थे, नौकर मिल जाते थे, सेफर्ड मिल जाते थे। मान लीजिए आपके घर में एक नौकर की ज़रूरत है तो एक मेला लगता है, मान लीजिए नौकर वाला, आप उस मेले में गए, किसी नौकर को ख़रीद लाए। तो ऐसे ही वहाँ पर सेफर्ड को, नौकरों को खरीदने का एक मेला होता था जिसको हायरिंग फेयर कहते हैं। ओके, तो ए फेयर एक मेला, वेयर फार्मर्स, जहाँ पर farmers could get shepherd, farmers को क्या मिल जाता था, सेफर्ड मिल जाते थे, बैलिफ्स मिल जाते थे। बैलिफ मैंने अभी बताया एक पद होता था मैनेजमेंट करने वाला, और वर्कमैन या फिर काम करने वाले लोग मिल जाते थे। Okay, it made their work of getting workers for employment easy. इससे इस मेले में क्या होता था कि भाई जिनके पास नौकर की कमी है उनको नौकर मिल जाता था, और जो बेचारे नौकर होते थे जिनको काम की तलाश रहती थी उनको काम मिल जाता था, दोनों को फ़ायदा हो जाता था। Okay, such fairs were held regularly and at different centres of the Wessex region. और ये जो मेले लगते थे ये डेली लगते थे, रेगुलर। ओके, कहाँ पर लगते थे? जो वेसेक्स गांव था उसके सेंटर में, यानी कि उसका एक महत्वपूर्ण स्थान होगा, वहीं पर ये मेला लगता था। तो हायरिंग फेयर्स का मतलब क्या होता है? भर्ती करने वाला मेला, जहाँ पर आपको नौकर मिल जाएंगे, बैलिफ मिल जाएंगे, सेफर्ड मिल जाएंगे, वर्कमैन मिल जाएंगे। ओके, अब एक आता है सीप फेयर, यानी कि भेड़ वाला मेला। सीप का मतलब क्या? भेड़, फेयर का मतलब मेला। A fair where sheep, one minute, a fair एक ऐसा मेला वेयर जहाँ पर sheep and things connected with the sheep farming could be sold और परचेज। एक ऐसा मेला जहाँ पर सीप या फिर सीप से संबंधित कोई चीज़ खरीदी और बेची जाती है, मतलब भेड़ या फिर भेड़ से संबंधित कोई चीज़ खरीदी या बेची जाती है, तो ऐसे मेले को कहते हैं सीप फेयर, यानी भेड़ों वाला मेला। मतलब भेड़ों को बेचा जाता है, भेड़ों से संबंधित कोई चीज़ खरीदी बेची जाती है। ओके, फिर यहाँ पर है सीप वॉशिंग। सीप वॉशिंग का मतलब होता है सीप को नहलाना, ओके, धोना। वॉशिंग का मतलब क्या होता है? धोना। तो जैसे जिसके पास बहुत ज़्यादा मान लीजिए सीप है, भेड़ है, तो उसको न-, नहलाया जाता था भाई डेली, ताकि, क्योंकि सीप से क्या प्राप्त किया था? ऊन। अगर नहलाएंगे नहीं तो ऊन गंदे हो जाएंगे, उनके ऊपर जो ऊन लगा रहता है ऊन उन्हीं से प्राप्त किया था, तो इसे इसलिए सीपों को यानी भेड़ों को नहलाया जाता था ताकि उनका ऊन सुंदर रहे। Washing the sheep in a pool, pool मतलब एक तालाब, एक छोटा सा गड्ढा होता था तालाब नुमा, जिसमें साफ पानी होता था, उसी में भेड़ों को वॉश किया जाता था, नहलाया जाता था। To remove the dirt and dust from the woolly coat of sheep, भेड़ के वूली कोट से डस्ट और डर्ट को हटाने के लिए, यानी धूल और मिट्टी को हटाने के लिए जो सीप के ऊपर कोट होता था, कोट का मतलब ऊन, जैसे कोट हम लोग पहनते हैं किससे बनता है? ऊन से ही बनता है। तो सीप के ऊपर जो बाल होते थे उन बालों से धूल और मिट्टी हटाने के लिए उनको नहलाया ला-, नहलाया जाता था। देखिए रिमूव का मतलब हटाने के लिए, डर्ट एंड डस्ट का मतलब धूल और मिट्टी। From the woolly coat, woolly को कोट मतलब वो ऊन का जो कोट है ऑफ the सीप, सीप के ऊपर। अब भाई वो कोट तो पहनते नहीं, उसके बाल को ही कोट कहा गया है। ओके, कोट तो हमारे लिए होता है। It is also difficult and time consuming operation, ये एक बहुत ही कठिन और टाइम कंज्यूमिंग ऑपरेशन है। ऑपरेशन का मतलब कोई काम, ओके, तो ये इसमें टाइम बहुत लगता है, इसलिए इसको टाइम कंज्यूमिंग बोला गया, मतलब टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम आपका समय खा जाता है ये करने में। ओके, भाई भेड़ों को नहलाना, सही से साफ़ करना, उन, उनके उसको सूखने के लिए फिर व्यवस्था करना, तो इसमें टाइम लगता था, इसलिए इसको टाइम कंज्यूमिंग ऑपरेशन कहा गया है। तो सीप वॉशिंग आप समझ गए, बीच में अगर कहीं मैं पढ़ा रहा हूँ डिटेल में तो वहाँ अगर सीप वॉशिंग तो आपको ज़्यादा समझाना नहीं पड़ेगा मुझे, क्योंकि आप पहले से समझे रहेंगे। फिर एक आता है वर्ड लैम्बिंग सीज़न, जब आप पढ़ेंगे डिटेल में तो वहाँ आएगा एक word lambing season, the season when female sheep give birth to lambs, एक ऐसा मौसम जब भेड़ें बच्चा देती हैं। ओके, जब भेड़ को बच्चा होता है, यानी छोटे छोटे बच्चे होते हैं उसके, तो उस सीज़न को, उस मौसम, मौसम को कहते हैं लैम्बिंग सीज़न। इसमें कुछ ज़्यादा था नहीं। फिर यहाँ पर है एक, सॉरी मैं आगे चलाया, पीछे ही है, ये देखिए आठवां point, making a lamb take, यानी एक लैम्ब को बनाना। अब भाई लैम्ब का मतलब यहाँ पर भेड़ का बच्चा, आप भेड़ का बच्चा बना सकते हैं? नहीं बना सकते, लेकिन ऐसा बनाया जाता था। कैसे, अब मैं आपको पहले समझा दूं फिर पढ़ाता हूं, क्योंकि वहाँ पर पढ़ाऊँगा तो हो सकता है थोड़ा ना समझ में आए, इसलिए पहले समझ लीजिए भेड़ का बच्चा कैसे बनाते थे। मान लीजिए कोई भेड़ का बच्चा मर गया तो भेड़ की माँ दुखी रहेगी, तो क्या करते थे, जब भेड़ का बच्चा मर जाता था, किसी, किसी भेड़ का बच्चा मर जाता था, तो उस भेड़ के बच्चे की खाल निकाल करके दूसरे भेड़ के बच्चे पर पहना दिया जाता था, खाल, ओके, स्किन उसकी निकाल करके दूसरे भेड़ के बच्चे पर पहना दी जाती थी, ताकि उसकी माँ को ऐसा लगे कि उसका बच्चा भी जीवित है। ओके, तो यही होता था, यही होता था मेकिंग अ लैम्ब टेक। अब मैं इसको आपको पढ़ा देता हूँ। देखिए, when a sheep's lamb dies, जब किसी भेड़ का बच्चा मर जाता था, the skin of the lamb, तो उस बच्चे का स्किन मतलब खाल, इज टेकन आउट, निकाल लिया जाता था, एंड क्लीन्ड, और साफ कर दिया जाता। It is tied to another lamb, और ये दूसरे बच्चे पर बांध दिया जाता था। लैम्ब का मतलब भेड़ का बच्चा, तो दूसरे बच्चे पर उस खाल को बांध दिया जाता था, यानी पहना दिया जाता था। सो that, ताकि the she, the she sheep, she sheep का मतलब जो उसकी माँ है, उसकी जो भेड़ है, यानी कि भेड़ों में भी सी सीप ही सीप होता है, ओके, तो उसकी जो भेड़ है, उसकी माँ है, वो थिंक्स यानी सोचे, दैट की the lamb over which the skin of the dead lamb has been tied, कि वो बच्चा जिसके ऊपर उस स्किन को, उस खाल को लगा दिया गया है, पहना दिया गया है, इन हर ओन लैम्ब, वो उसका खुद का बच्चा है, ताकि वो ऐसा ही सोचे। Okay, this operation is called making a lamb take, इसी को कहते हैं मेकिंग अ लैम्ब टेक। इस काम को, इस ऑपरेशन को क्या कहते हैं, Making a lamb, lamb होगा, लैम्ब टेक। ओके, तो समझ में आया मेकिंग अ लैम्ब टेक क्या है, मतलब जब किसी भेड़ का बच्चा मर जाता है तो उस मरे हुए बच्चे के खाल को निकाल कर किसी दूसरे बच्चे पर या दूसरे भेड़ के बच्चे पर पहना दिया जाता था, ताकि जिस भेड़ का बच्चा मरा है वो ऐसा सोचे कि हमारा बच्चा भी जीवित है और वो थोड़ा सा खुश रहे। ओके, इसलिए किया जाता था, ये सब सिस्टम था वहाँ। फिर यहाँ पर एक और है, ये भी शेयरिंग सपर। अब यहाँ पर देखिए शेयरिंग सपर क्या है। शेयरिंग सपर का मतलब देखिए, शेयरिंग का मतलब होता है काटना, बाल काटना। ओके, क्योंकि भेड़ के बाल होते थे खालों पर, ओके, शरीर पर, ऊन उन्हीं से प्राप्त किया था, तो उनके जो ऊन होते थे उनको काटने की जो प्रक्रिया थी उसको शेयरिंग बोला जाता है। ओके, तो जब ऊन वगैरह काट लेते थे सारे मजदूर, तो रात को एक सफ़र करते थे मिलकर, आराम से भोजन करते थे एक साथ। सफ़र का मतलब क्या होता है, रात्रि भोज। तो शेयरिंग सफ़र वही कहा गया है कि बाल वगैरह सब काटने के बाद, यानी कि ऊन भेड़ों से निकाल लेने के बाद रात में आराम से जो एंजॉय करते थे, एक साथ बैठकर खाना खाते थे, उसको बोला गया शेयरिंग सफ़र। ओके, तो शेयरिंग सफ़र अब मैं पढ़ता हूँ, देखिए सीप शेयरिंग, सीप शेयरिंग मतलब सीप के बाल काटना यानी ऊन निकालना, इज़ एन आर्डस जॉब, एक कठिन काम है, मुश्किल भरा काम है, इन विच जिसमें ऑलमोस्ट ऑल द वर्कमैन, लगभग सभी काम करने वाले लोग, ऑफ एन इस्टेब्लिशमेंट पार्टिसिपेट, एक साथ पार्टिसिपेट करते थे। ओके, इस्टेब्लिशमेंट मतलब स्थापित करना, यानी कि एक साथ लग, लगते थे उसमें, उस काम करने, उस काम को करने में पार्टिसिपेट करते थे एक साथ, क्योंकि ये बहुत कठिन काम था, भेड़ों से ऊन को निकालना ये थोड़ा कठिन काम था, तो इसलिए सभी लोग जितने भी वर्कमैन होते थे वो एक साथ काम करते थे। आफ्टर द सक्सेसफुल कंप्लीशन, जब सफलतापूर्वक समापन हो जाता था, कंप्लीशन का मतलब समापन यानी काम संपन्न हो जाता था, सक्सेसफुल मतलब सफलतापूर्वक, ऑफ द शेयरिंग ऑपरेशन यानी शेयरिंग ऑपरेशन के बाद, यानी भेड़ से ऊन निकालने के बाद जब सफल समापन हो जाता था तब क्या होता था, ए फीस्ट इज अरेंज, एक भोज आयोजित किया जाता था। भोज मतलब समारोह, भोज समारोह, खाने पीने का समारोह, जैसे होता है ना निमंत्रण, बहुत आज मेहनत की आप चलो रात में सब लोग मिलकर खाएंगे, तो फीस्ट का मतलब होता है भोज। ओके, एक भोज समारोह का आयोजन किया जाता था टू फेलिसिए टू फेलिसिटेट द वर्कमैन, उन वर्कमैन के साथ एक प्रकार से मनोरंजन करने के लिए, मिलजुल कर खाने के लिए। ओके, इट इज़ सेलिब्रेटेड, ये मनाया जाता था विद ग्रेट इंथ्यूज़, बहुत ही उत्साह से। उस समय लोग गाना वगैरह गाते थे एक साथ बैठकर। Okay, workman engage in eating, workman खाने में इंगेज होते थे, लगे होते थे, ड्रिंकिंग पीने में लगे होते थे यानी पीते भी थे शराब वगैरह, सिंगिंग गाते थे, dancing till the late hours, और घंटों तक गाते नाचते रहते थे।
मान लीजिए आपका एक फार्म है, उसमें आपके कई मज़दूर हैं काम करने वाले, उन्होंने दिन भर सारा काम किया, बाल काटे यानी कि ऊन निकाला भेड़ों से, रात में अपने मालिक के साथ वो सब क्या करेंगे, इंजॉय करेंगे। आपने उनको निमंत्रण दे दिया कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा मेहनत किया है, आज आप आइए हमारे साथ इंजॉय कीजिए, रात्रि भोजन हमारे घर पर कीजिए। तो उस समय आप क्या करेंगे, आप, आप रहेंगे, आपके मज़दूर रहेंगे, इंजॉय करेंगे, सिंगिंग करेंगे, डांस करेंगे, बांसुरी बजाएंगे, गाना गाएंगे। ओके, तो यही होता था सियरिंग सपर। फिर है हे मेकिंग, ये भी एक प्रक्रिया होती थी, ये, ये भी एक ऑपरेशन था, ऑपरेशन मतलब काम था, प्रक्रिया। Okay, the operation of cutting and drying grass. Hay का मतलब क्या होता है, भूसा। हे का मतलब वैसे भूसा एक प्रकार से नहीं होता, जैसे घास फूस नहीं होता, जैसे आप जब धान को, धान की फसल काटते हैं तो उसमें से जब धान को निकाल लेते हैं तो जो घास फूस बचता है उसी को हे बोला जाता है। ओके, तो the operation of cutting and drying the grass, यानी अनाजों को काटने के बाद और उनके, उनको सुखाने के बाद जो प्रक्रिया, जो चीज़ निकलता था उसको हे बोला जाते थे। Okay, the hay is stored to serve a todder of cattle, यानी सॉरी ये टॉडर लिखा है, फॉडर लिखा है, फॉडर फॉर कैटल, यानी कि अब ये घास किसके लिए था, पशुओं को खिलाने के लिए। इसको स्टोर कर लिया जाता था, इकट्ठा कर लिया जाता था। अनाज तो हम लोग खाते हैं भाई, और जो घास फूस होता है उसको हम लोग स्टोर कर लेते हैं, ऐसे गड्डी लगा देते हैं उसकी। गांव में अक्सर देखा होगा आपने, गेहूं चावल के ऐसे, चावल के नहीं मतलब जो गेहूं चावल के जो घास फूस होते हैं, फसल का घास फूस होता है, उसको गट्ठर लगा देते हैं ऐसे ऊंचे ऊंचे, तो उसी को हे बोला गया है। ओके, तो हे मेकिंग मतलब घास फूस बनाना। तो ये घास फूस कैसे बनाते थे, फसल को काटते थे, उसको सुखाते थे, उससे अनाज निकाल लेते थे, फिर जो बचता था वो हे मेकिंग होता था। हार्वेस्ट सपर, तो अभी मैंने आपको बताया था शेयरिंग सपर, अब यहाँ एक सपर और आया है हार्वेस्ट सपर। तो ये भी एक भोजन का समारोह होता था जब पूरी प्रक्रिया हो जाती थी। ओके, मान लीजिए अनाज आपने फसल बोया, अनाज बोया, फसल बोया, उसमें खेत, पूरा उसकी खेती की यानी जुताई की, खुदाई की, या फिर उसमें जो भी करना होता है, निराई गुड़ाई जो भी करना था सब किया, फिर फसल उगाई, उसको काटा, फिर उससे अनाज निकाले, अनाज अलग कर दिया, भूसा अलग कर दिया, सब कुछ अलग करके रख दिया। फिर एक पार्टी होती थी, एक भोजन का समारोह होता था, आयोजित किया जाता था, तो उसको बोलते थे हार्वेस्ट सपर। ओके, सपर का मतलब रात्रि भोजन, हार्वेस्ट का मतलब फसल। तो ये पूरी प्रक्रिया होने के बाद ये भोजन समारोह होता था। देखिए, it marks the culmination of agriculture activities. Culmination का मतलब समाप्तिकरण या चरम बिंदु कहते हैं, मतलब जब चरम बिंदु होता था यानी कि पूरा काम फसल का हो जाता था। कल्मिनेशन का मतलब होता है चरम बिंदु या पराकाष्ठा, यानी कि अंतिम, अंतिम समय, यानी फसल के क्रियाओं का जब अंतिम समय होता था, spread over a full season extending to several months, यानी कई महीनों से उसमें जो प्रक्रिया चल रही थी उसके ओवर हो जाने के बाद, ओवर हो जाने के बाद यानी ख़त्म हो जाने के बाद सारी प्रक्रियाओं के एक्टिविटीज़ मतलब प्रक्रिया, तो सारी प्रक्रियाओं के ओवर हो जाने के बाद इस सफ़र को आयोजित किया जाता था। अब कौन-कौन सी प्रक्रियाएँ होती थी देखिए, beginning with the plough of the field, यानी कि सबसे पहले खेतों को जोता जाता था। Ending with the harvesting of the crops, और लास्ट में सबसे क्या किया जाता था, फसलों को हार्वेस्टिंग किया जाता था, यानी काटा जाता था। ओके, तो हार्वेस्टिंग मतलब होता है फसलों को काटना। तो यानी मैंने बताया, पहले ही बता दिया कि शुरुआत में क्या होता था, फसलों को बोया जाता था, फिर तमाम तरह की उसमें प्रक्रियाएं की जाती थी, निराई, गुड़ाई, खुदाई, बुआई, सिंचाई, ये सब करने के बाद फिर फसलों को काटा जाता था। तो एंड में क्या किया जाता था, हार्वेस्टिंग किया जाता था, यानी फसलों को काटा जाता था। तो फसलों को काटने वगैरह के बाद सब कुछ करने के बाद ये आयोजित किया जाता था। इट इज़ एन ओकेज़न, ये एक अवसर होता था ग्रेट जॉय, बड़ी प्रसन्नता का, बड़े जॉय का, मनोरंजन का, यानी कि सभी लोग एक साथ खाना खाते थे। तो वही ऑन दिस ओकेज़न, इस अवसर पर ग्रैंड फीस्ट इज अरेंज्ड, महान भोज समारोह का आयोजन किया जाता था, बहुत बड़े भोज समारोह का आयोजन किया जाता था। ओके, फॉर द वर्कर्स, काम करने वाले लोगों के लिए, बाहर से कोई लोग नहीं आते थे कि निमंत्रण सबको दे दिया, सभी लोग आओ उसमें खाओ। ऐसे होता नहीं भाई, आपको कोई काम हो गया तो आप लोग क्या करते हैं, पार्टी देते हैं। तो ऐसे ही जो मालिक होते थे फॉर्म के, वो पार्टी देते थे अपने वर्कर के लिए एंड गेस्ट के लिए, मेहमानों को भी बुला लेते थे। The participants enjoy by drinking, singing and dancing. तो इसमें भी क्या होता था, डांसिंग, सिंगिंग, ईटिंग, डांसिंग, ये सारी चीज़ें करते थे। ओके, मतलब सारे वर्कर्स काम करने के बाद जब फसल पूरी रख दी जाती थी गोदाम में और उसका घास फूस अलग कर दिया गया, तो एक रात्रि मालिक सबको बुलाता था, उस रात सब इंजॉय करते थे, भोजन करते थे, गाना गाते थे, नाचते थे, बांसुरी बजाते थे। Okay, the fairs and the suppers have a special social significance in the rural life, यानी गांव के क्षेत्र में ये सपर्स होता है, यानी रात्रि का भोजन और फेयर यानी मेले, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं। सिग्निफिकेंस का मतलब महत्व, इनका बहुत ज़्यादा महत्व होता है। ओके, स्पेशल महत्व होता है, यानी स्पेशल सोशल सिग्निफिकेंस, विशेष सामाजिक महत्व होता है इनका। They break the monotony and dullness of the simple life. They break the monotony And the dullness of the simple life, यानी साधारण जीवन के आलस और उबाऊपन को ये दूर कर देते हैं। मोनोटमी एंड डलनेस का मतलब आलस और उबाऊपन, तो इसको ये दूर कर देते हैं। भाई आप बहुत आलस आलस लग रहा है, कोई मज़ा नहीं आ रहा है, तो क्या होता है, कहीं मेला आ गया या कहीं कोई त्यौहार आ गया, कोई निमंत्रण मिल गया, तो क्या होता था, आपकी उदासी दूर हो जाती, खुश हो जाते हैं आप तुरंत। तो ये सारी चीज़ें क्या करते थे ये फेयर्स और सपर्स क्या करते थे, ये ब्रेक कर देते थे, तोड़ देते थे। द मोनोटमी मतलब आलस को, डलनेस का मतलब उबाऊपन को, ऑफ द सिंपल लाइफ, साधारण जीवन के, ओके, साधारण जीवन के मोनोटमी एंड डलनेस को तोड़ देते थे। And provide occasion for needed enjoyment, और एक ऐसा अवसर प्रदान करते थे कि लोग उसको इंजॉयमेंट कर, इंजॉय करते थे, इंजॉयमेंट के लिए, ओके, मनोरंजन करते थे। मेले, त्यौहार, ओके, ये जो सपर्स, निमंत्रण वगैरह सब इंजॉय के लिए होते थे, ताकि सभी लोग मिल करके एक रात सही से अपना मतलब मनोरंजन करें, सिंगिंग करें, जो भी करना है, इंटरटेनमेंट करें, ओके, सोशल कॉन्ट्रैक्ट्स और कुछ अपने समझौते भी करें, बातचीत करें। They present the intimate glimpse of the simple innocent and informal life of the rural folk. अब ये चीज़ें क्या हैं, दे का मतलब यहाँ पर फेयर्स एंड सफर्स, तो ये क्या करते हैं, intimate glimpse of the simple life, यानी कि सिंपल लाइफ और गांव के लोगों के जनजीवन के बारे में बताते हैं। रू-, रूरल फॉक का मतलब होता है जनजीवन, ओके, गांव का जो जनजीवन होता है। चार पांच टर्म्स और हैं, उनको भी देख लीजिए। कॉर्न मार्केट क्या होता है, आप इसमें सुनेंगे जब मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा तो वहाँ पर आएगा वर्ड कॉर्न मार्केट। कॉर्न का मतलब क्या, फसल, और फसल को खरीदना बेचना वही कॉर्न मार्केट था, ओके। ए रूरल मार्केट, एक गांव का बाजार, taking place of regular interval, जो कि रेगुलर खुलता था इंटरवल के बाद, मतलब बीच में एक दो घंटे का इंटरवल होता था, बाकी आ, मतलब एक दो दिन नहीं, मतलब कहने का मतलब एक दो दिन का जैसे बीच में इंटरवल हो गया, नहीं लगा, जैसे होता है नहीं सप्ताह में एक दिन रविवार की बंदी रहती है, ऐसे एक दिन इंटरवल होता था, बाकी वो रेगुलर खुलता था, okay, mostly weekly. At such markets the farmers on of the neighbourhood come and trade in corn and hay. ऐसे अवसरों पर यानी ऐसे जगहों पर लोग आते थे, बेसिकली कौन से लोग, फार्मर्स आते थे या व्यापारी आते थे, नेबरहुड मतलब पड़ोस से, okay. Trade in corn and hay, और ये अपने घास फूस का या फिर फसलों का या फिर अनाजों का ट्रेड करते थे, व्यापार लेना देना, okay. Here one can get all things, यहाँ पर कोई व्यक्ति आता था वो उसको सारी चीज़ें मिल जाती थी, जैसे seeds, manures, implements etcetera connected with agriculture, यानी एग्रीकल्चर से सारे उपकरण, बीज, खाद वगैरह मिल जाते थे इन बाज़ारों में। फिर एक वर्ड आता है इसमें एक वर्ड आता है इसमें, ये देखिए माल्ट हाउस। माल्ट हाउस का मतलब एक प्रकार से जहाँ पर आप शराब पीने जाते थे, वैसे मधुशाला ही होता है एक प्रकार का। ये भी एक वर्ड अभी इसमें और आएगा जो भी इसी से संबंधित रहेगा वो भी। ओके, तो माल्ट हाउस का मतलब एक प्रकार से जहाँ पर शराब वगैरह मिलती है, एक दुकान होता है। ओके, ए प्लेस, एक ऐसा स्थान, वेयर माल्ट, जहाँ पर शराब, एंड साइडर, साइडर का मतलब भी शराब, माल्ट का मतलब भी शराब होता है, एटसेट्रा आर सोल्ड, यानी कि ये सारी चीज़ें बेची जाती हैं। तो माल्ट का मतलब भी शराब और साइडर का मतलब भी शराब, तो दोनों में अंतर क्या है? देखिए माल्ट का मतलब जो अनाज से बनाया जाता है शराब, जैसे जौ से, बेसिकली जौ या फिर धान वगैरह से जो शराब बनाई जाती है उनको माल्ट कहते हैं। और साइडर का मतलब जो सेब से बनाई जाती है, एप्पल, एप्पल से जो शराब बनाई जाती है उसको साइडर बोलते हैं। ओके, तो जहाँ पर ये सारी शराब मिलती थी उसको माल्ट हाउस बोला जाता था। It is a place promised by poor workman, यहाँ पर गरीब बेचारे काम करने वाले लोग आते थे, रात में अपना पीते खाते थे। Here people collect in formal and mood and so naturally it is usually quite crowded. It is a place for local social gossip. यहाँ पर लोग गॉसिप करने आते थे और ये क्राउडेड होता था, यानी भीड़ भीड़ से भरा होता था। इनफॉर्मल मूड का मतलब अजीब मूड में रहते थे, मतलब नशे के मूड में रहते थे। ओके, उल्टी सीधी बातें लोग करना, फिर गॉसिप करना, हंसी मजाक करना, ये सारी चीज़ें होती थी इन प्लेस पर। फिर एक है माल्ट, तो मैं माल्ट मैंने अभी आपको बता दिया। It is a preparation made from the barley. Barley का मतलब होता है जौ, एक अनाज होता है जौ। तो ये माल्ट क्या है? जौ से बनने वाली एक शराब है। ओके, यहाँ लिखा भी है देखिए, it can be served both in liquid and solid. ये सॉलिड फॉर्म में भी होती है, नशे की चीज़ होती है थोड़ी सी, लिक्विड फॉर्म में भी होती है, यानी शराब के रूप में भी होती है या फिर नशे के ठोस पदार्थ के रूप में भी होती है। छोटे छोटे तीन चार वर्ड्स और हैं बस। ये देखिए साइडर, तो साइडर मैंने आपको बता ही दिया। It is a drink prepared from apples, workman are very fond of cider. यानी जो वर्कमैन होते थे बहुत ज़्यादा इसको पसंद करते थे और ये किससे प्रिपेयर की जाती थी? एप्पल से। ये शराब एप्पल से बनाई जाती थी। टैवन, तो टैवन जैसे माल्ट हाउस था ना, वैसे ही टैवन भी होता था। मैंने आपको बताया था एक वर्ड और आएगा। तो टैवन एंड माल्ट हाउस लगभग सेम ही थे। यहाँ पर भी शराब ही मिलती थी। देखिए it is just like an inn, एक सराय की तरह होती थी। सराय, यहाँ पर इन का मतलब भी बताया गया है। ओके, तो इनका मतलब क्या होता है? Public house where lodging, drinks and meals may be had, it is usually in country. यानी कि एक सराय होता था जहाँ पर लोगों के रहने के लिए व्यवस्था होती थी, खाने पीने की व्यवस्था होती थी। जैसे आप होटल कह सकते हैं ना, जैसे सराय मतलब क्या कहते थे, जैसे आप कहीं दूर जाते हैं, मंदिर वगैरह जाते हैं ना, बड़े-बड़े तीर्थ पर जाते हैं तो वहाँ लॉजिंग्स होते हैं, रहने ठहरने के लिए स्थल, वहाँ पर आप जाते हैं एक दिन के लिए रहते हैं, कुछ खाना पीना आपको मिलता है वहाँ पर, खाने पीने की रहने की लिए व्यवस्था दी जाती है, आपको थोड़ा बहुत किराया देना पड़ता है, तो उसको इन बोला जाता है। ओके, तो ये जो टैवर्न था ये भी इन की तरह ही था, where food and drinks are available, जहाँ पर फूड और ड्रिंक्स अवेलेबल होते थे, मतलब खाने पीने की चीज़ें मौजूद होती थी। प्रोमिसेस इटसेल्फ, मतलब कुछ पैसा आपको कंज्यूम करना पड़ता था। इन मैंने आपको बता ही दिया। यूनियन हाउस, एक वर्ड आएगा इसमें यूनियन हाउस, तो ये क्या है? An orphanage where where pair sorry where poor people can get food and shelter. एक मतलब एक अनाथालय आप कह सकते हैं यूनियन हाउस का मतलब। ऑर्फनेज का मतलब जहाँ पर अनाथ लोग, बेचारे गरीब बच्चे या फिर कोई जिनका कोई नहीं है, वो लोग आते थे, उनको खाना दिया जाता था और रहने के लिए स्थान दिया जाता था, तो एक अनाथालय भी इसको बोल सकते हैं यूनियन हाउस को। Okay, hiving the bees, hiving the bees मतलब मक्खी पालन, सॉरी मधुमक्खी पालन। ओके, बीज का मतलब होता है मधुमक्खी और हाइविंग का मतलब एक प्रकार से उनको पालना। The operation of collecting bees, यानी बीज को इकट्ठा करने का एक काम था, यानी उनको पालने का काम था। Inside a hive usually basket और box for keeping the bees, यानी एक बास्केट वगैरह कोई होता था, पेड़ों पर लटका दिया था तो उसी पर मधुमक्खी पाला जाता था। ओके, उनसे शहद लेने के लिए, तो ये मधुमक्खी पालन, hiving the bees. Okay, Saint Valentine Day, तो सेंट वैलेंटाइन डे एक ऐसा डे होता है चौदह फरवरी को मनाया जाता है, आप सभी लोग जानते हैं। प्रेमी एक दूसरे को कुछ देते हैं, अपना साथी चुनते हैं, ओके, प्रपोज करते हैं, वही चीज़ है। Fourteen February every day every year is celebrated as Saint Valentine Day, यानी सेंट वैलेंटाइन डे के रूप में चौदह फरवरी को ये मनाया जाता है। It is popularly believe that, ऐसा माना जाता है कि बर्ड्स चूज their mates, कि चिड़िया अपना क्या चुनती हैं, वर चुनती है। मेट्स का मतलब साथी, कौन चुनता है? चिड़िया, पक्षी। ये ये जो चिड़िया है अपना साथी चुनती हैं इस दिन, ऑन this day मतलब इस दिन। लेकिन अब तो चिड़िया छोड़ो, यहाँ पर लोग अपना साथी चुनते हैं। ओके, वैलेंटाइन डे बहुत खास होता है। कोई सा भी डे याद हो या ना याद हो, छब्बीस जनवरी याद है, पंद्रह अगस्त याद है, नहीं याद है, दो अक्टूबर, कोई किसी की जयंती त्यौहार किस दिन पड़ता है याद नहीं है, लेकिन वैलेंटाइन डे याद रहता है। सो अब ये बर्ड के लिए नहीं रहेगा, अब तो ये आदमी अपना मेट्स मतलब साथी ढूंढते, अब आदमी ढूँढने लगे। पहले बर्ड्स के लिए था, ओके, माना जाता है बर्ड्स के लिए, लेकिन अब इसका उपयोग दूसरे रूप में हो रहा है। So it is the day when unmarried young man, देखिए अनमैरिड यंग मैन, अविवाहित नवयुवक, and women send love letters, एक दूसरे को क्या करते हैं, लव लेटर्स भेजते हैं, एंड गिफ्ट, और गिफ्ट भेजते हैं as tokens of their love of members of opposite sex. Opposite sex का मतलब विपरीत, लिंग। ओके, जैसे भाई एक पुल्लिंग होता है और एक स्त्रीलिंग होता है। अब भाई लड़का लड़का को तो भेजेगा नहीं, अपोजिट सेक्स का मतलब होता है एक लड़की हो एक लड़का हो, तो अपने लव के टोकन के रूप में, एक चिन्ह के रूप में कुछ देते हैं इस दिन, गिफ्ट वगैरह देते हैं। ओके, सारी प्रक्रियाएं होती हैं। तो वैलेंटाइन का मतलब एक पत्र होता है, जो आप पत्र देते हैं उसी को वैलेंटाइन कहा गया। एक गिफ्ट लेटर और ग्रीटिंग, एक ग्रीटिंग होता है उसी को वैलेंटाइन बोला जाता है। कार्ड होता है, okay, sent with specific purpose of expressing love is called Valentine. यानी कि किसी को प्रपोज करने के लिए जब आप किसी को लेटर देते हैं, उसमें कुछ रख करके देते हैं, तो उस कार्ड को, उस लेटर को वैलेंटाइन बोला जाता है। फिर ये देखिए, बस आपका ये दो वर्ड और बचे हैं। एक है Gothic agriculture sorry architecture. The style of architecture popular in England and other West European countries from twelfth to sixteenth centuries. The clusters of columns and pointed arches were the characteristics features of the types of architecture. देखिए इसको समझ लीजिए, इसमें कुछ आपको समझाना नहीं है। आर्किटेक्चर क्या मतलब होता है? स्थापत्य कला, यानी घरों को, महलों को बनाने की जो कला होती है। भाई भारत के घर कुछ अलग प्रकार से बनते हैं, इंग्लैंड के घर आप जाएंगे वहाँ की जो बिल्डिंग है वो अलग प्रकार से बनती है। तो इंग्लैंड या यूरोपीय कंट्री में जिस शैली के द्वारा इमारतों का निर्माण किया जाता है उसको बोलते हैं गॉथिक आर्किटेक्चर, यानी कि गॉथिक शैली बोलते हैं। जैसे अपने यहाँ मंदिर और इमारत किस में, किस शैली में बनी है? उत्तर भारत में नागर शैली में, मध्य भारत में जितनी भी इमारतें बनी हैं, मंदिर बने हैं, सब बेसर शैली में बने हैं, और दक्षिण भारत में सब द्रविड़ शैली में बने हैं। तो अपने भारत में तीन शैली विशेषकर पाई जाती है, द्रविड़ शैली, नागर शैली, बेसर शैली। ऐसे ही यूरोप की या हम कहें इंग्लैंड की शैली जो है वो भी एक शैली है, गॉथिक शैली। ओके, वहाँ इमारतें इसी शैली में बनाई जाती हैं। चर्च यार्ड का मतलब क्या होता है, यहाँ पर एक लास्ट वर्ड है, इसको भी देख लीजिए। Church yard, a portion of land attach to the church for the specific purpose of burying the dead. एक चर्च यार्ड का मतलब जैसे चर्च से सटा हुआ एक क्षेत्र होता है, तो जहाँ पर मरे हुए लोगों को दफनाया जाता है। ओके, ईसाई लोगों में चर्च के पास ही एक जगह होती है, जैसे चर्च जहाँ होता है उसी के पास ही जगह होती है, वहीं पर मरे हुए ईसाई लोगों को दफनाया जाता है, तो वही है चर्च यार्ड। तो ये आपका इंट्रोडक्शन पूरा कंप्लीट हो गया। अब अगली वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलेगी, नए वाले चैनल पर चैप्टर वन से पढ़ाया जाएगा और इसके सत्तावन अट्ठावन पार्ट आएंगे। चैप्टर वन टू थ्री, चार चार पाँच पाँच मिनट के वीडियो रहेंगे, बहुत छोटे छोटे चैप्टर हैं, मतलब एक दिन में आप तीन चार चैप्टर कंप्लीट कर सकते हैं देख करके, इतना छोटा छोटा चैप्टर है। कोई कोई चैप्टर बड़ा है कि दस पंद्रह मिनट ले लेंगे, बाकी सारे चैप्टर छोटे ही मिलेंगे। तो चैनल को, इस वाले चैनल को सब्सक्राइब करना है और जो दूसरा चैनल है जिस पर आगे की वीडियोस आएंगी डिटेल में, उसको भी सब्सक्राइब करना है और शेयर कर देना अपने दोस्तों में। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना है।